हेलो नमस्ते साथियों, मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana 2023 से संबंधित एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज के डेट में मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के तहत कुछ लाभार्थियों के खाते में पैसे ट्रांसफर करने को लेकर दोस्तों अपडेट निकल कर आ चुकी है और जो डेटा है वो भी अब पोर्टल पर अपडेट हो चुकी है। वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा कौन कौन से लाभार्थियों के आज के डेट में जो है पैसे रिसीव हुए हैं और कौन कौन से लाभार्थियों को आगे आने वाले समय में पैसे मिलेंगे। आज के डेट तक यानी कि दोस्तों आज तक कितने लाभार्थियों की पंजीकरण जो है कंप्लीट हुआ है, उनमें से कितने लाभुकों को वेरीफाई किया गया है और कितने लाभुक रिजेक्ट हुए हैं, इससे संबंधित सारी जानकारी आज की इस वीडियो में आप सभी को मिलेगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों वीडियो में सबसे पहले मैं आप सभी को बताऊंगा कि आज के डेट यानी कि आज तक टोटल जो लाभार्थियों की पंजीकरण है वो पोर्टल पर कितना हुआ है। उसके बाद बताऊंगा कितने लाभार्थी वेरीफाई हुए हैं, कितने लाभार्थियों को रिजेक्ट की गई है।
और फिर
मैं आप सभी को बताऊंगा कि जो लाभार्थियों को पैसे मिले हैं उनमें कौन कौन से लाभार्थी सम्मिलित है, उनके खाते में कितने रुपए रिसीव हुए हैं। तो साथियों सबसे पहले तो देख सकते हैं यहाँ पर टोटल लाभार्थियों का जो पंजीकरण है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, जिसमें अंठावन लाख तीस हज़ार चौरानवे लाभार्थियों की टोटल जो है पंजीकरण हुई है, जिसमें सभी डिस्ट्रिक्ट्स का जो है आपको लिस्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सभी डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत कितने लाभार्थियों का दोस्तों योजना के तहत पंजीकरण किया गया है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा।
होगा।
और उसके साथ ही वेरिफिकेशन की जो डेटा है वो मैं आप लोग को यहाँ पर दिखा देता हूँ कि कितने लाभार्थियों का दोस्तों जो वेरिफिकेशन है वो यहाँ पर किया गया है। टोटल जो लाभार्थी है दो हज़ार चार सौ सोलह लाभार्थियों का दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो अकाउंट है वो वेरीफाई किया गया है। और पीएफएमएस रिजेक्टेड जो लिस्ट है दोस्तों उसमें पचपन लाभार्थियों को दोस्तों रिजेक्ट की गई है पीएफएमएस से। ये तो दोस्तों डेटा हो गया कि कितने लाभार्थियों का जो है पंजीकरण किया गया, जिनमें से कितने लाभार्थी वेरीफाई किए गए हैं और उनमें कितने लाभार्थियों को रिजेक्ट किए गए हैं। अब बात करता हूं कि लाभार्थियों को जो पैसे आज के डेट में ट्रांसफर किए गए हैं उनमें कौन कौन से लाभार्थी सम्मिलित है। तो साथियों यहाँ पर जो डेटा है आप देख सकते हैं, इसमें सभी लाभार्थियों का नाम, उसके साथ विलेज का नाम, पंचायत का नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर और बैंक का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके साथ ही कितने रुपए जो है ट्रांसफर हुए हैं उससे संबंधित जानकारी। ये पच्चीस हजार रुपए की जो किस्त है, जैसा कि आप सभी को पता है कि पच्चीस हजार रुपए की किस्त जो है दी जाएगी मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के अंतर्गत, और ये पहला इंस्टॉलमेंट है यानी कि पहली किस्त है। तो साथियों ये जो पैसे हैं वो आवास प्लस के लाभार्थियों को रिसीव हुई है। आप सभी को पता है कि मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के अंतर्गत ऐसे सभी लाभार्थियों को लाभ दिया जाएगा जो आवास प्लस के अंतर्गत पंजीकृत है और उन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिल सका था किसी कारणवश। इसके अलावा साथियों जिन लाभार्थियों का नाम आवास प्लस के पोर्टल पर पंजीकृत नहीं है या फिर वो जो है नया आवेदन करना चाहते हैं और मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के अंतर्गत अपना आवेदन किए हुए हैं, ऐसे सभी लाभार्थियों को पैसे मिलेंगे। लेकिन पहले जो पैसे यहाँ पर दिए जा रहे हैं दोस्तों देख सकते हैं, ये आवास प्लस के लाभार्थी है जिनका नाम पोर्टल पर पंजीकृत है, उनके खाते में पच्चीस हजार रुपए की किस्त जो है ट्रांसफर की गई है आज के डेट में। सभी लाभार्थियों का डिटेल आपको जिस प्रकार से देख सकते हैं, उनका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो भी देख सकते हैं। ये जो लाभार्थी है दोस्तों आवास प्लस से है। मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के अंतर्गत लाभार्थियों को पैसे कभी भी ट्रांसफर किए जा सकते हैं, यानी कि जो लाभार्थी वेरीफाई हो रहे हैं उनका अकाउंट वेरीफाई हो रहा है, उनके खाते में कभी भी पैसे ट्रांसफर किए जाएंगे।
जैसे पैसे ट्रांसफ़र होंगे तो हमारे चैनल पर सबसे पहले आपको अपडेट मिलेगी, क्योंकि पोर्टल पर जैसे ही डेटा अपलोड होगा तो सबसे पहले जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से ही मिलेगी। तो साथियों, अभी जो है लाभार्थियों की वेरिफिकेशन हो रही है और उसके साथ साथ पंजीकरण भी किया जा रहा है। वेरिफिकेशन होने के बाद जितने भी लाभार्थियों का पहले फेज के तहत पेमेंट होना है, ऐसे सभी लाभार्थियों की लिस्ट को डिस्ट्रिक्ट भेजा जाएगा और फिर वहां से दोस्तों लाभार्थियों के खाते में जो पैसे हैं वो भी ट्रांसफर की जाएगी। तो साथियों, जो प्रक्रिया है वो जारी है, तो लाभार्थियों के खाते में कभी भी जो पैसे हैं वो क्रेडिट हो सकते हैं। तो साथियों, ये कुछ अपडेट निकल कर आई आज के डेट में। अगर आप सभी को जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के और भी अपडेट्स मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana से संबंधित पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।